Shaheen Shah Afridi और Ansha Afridi की शादी मुलतवी, वजह क्या? पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान Shahid afridi ने अपनी बेटी Ansha Afridi और क्रिकेटर shaheen shah afridi की शादी में ताखीर के हवाले से बता दिया। हाल ही में Shahid afridi ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि Ansha और Shaheen की शादी पहले रवां साल सितंबर की तीन तारीख को तय पाई थी, ताहम एशिया कप के बायस इसमें तब्दीली करनी पड़ेगी। क्रिकेटर का कहना था, वो समझते हैं देर या सवेर इंशाअल्लाह शादी हो जाएगी। शुक्र है एशिया कप वक्त पर हो रहा है। ये पाकिस्तान और Shaheen दोनों के लिए अहम है, ताहम दोनों की शादी की तारीख जरूर तब्दील करनी पड़ जाएगी। ख्याल रहे कि एशियन क्रिकेट काउंसिल ने asia cup 2023 की तारीख का ऐलान करते हुए कहा कि इवेंट इकतीस अगस्त से सत्रह सितंबर तक खेला जाएगा, जिसमें पाकिस्तान समेत भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और नेपाल की टीमें हिस्सा लेंगी। दौरान इंटरव्यू मेजबान ने Shahid afridi से मजीद पूछा कि एशिया कप के फौरन बाद वर्ल्ड कप का आगाज हो जाएगा, तो क्या ये समझा जाए कि शादी नवंबर के इख्तिताम या दिसंबर में मुतवक्को है? इस सवाल के जवाब में अफरीदी का कहना था कि जिस तरह वर्ल्ड कप का इवेंट एक तरफ बैठ गया है, वैसे ही ये भी बैठ जाएगा। वाज़ेह रहे कि shaheen afridi और Ansha Afridi का रवां बरस तीन फरवरी दो हज़ार तेईस को निकाह हुआ था, जिसकी तस्वीर ने सोशल मीडिया का सारा लाइमलाइट समेट लिया था। ताहम इस जोड़े की शादी सितंबर में मुतवक्को थी, जो एशिया कप और वर्ल्ड कप के बायस ताखीर का शिकार हो गई है।